जैने बचो बहुत भूस्वागा ने हमको क्लास्टर अकामपेंसी में बचो आज हम एक चेप्टर स्कार्ट करते हैं जिसका नाम है एड़िशन आप पार्टनर ने हम यह देखेंगे कि कौन कोन से ट्रीटमेंट होते हैं और किस तरह से एक्सप्ट करते हैं हमारी पार्टनर से छेप्टर करने से बचेप्टर करने करें हैं सबसे जब कोई सब्सक्राइब क्या इसको अपन k nine profit S सेरिंग का एस और इसका आ तो अपन इसको बोलते हैं NPSR क्या बोलते हैं NPSR New Profit Sharing Ratio पहली जी जब कोई पार्टनर फ़र्मन में एडमिट होगा तो हम क्या क्या करेंगे सबसे पहले New Profit Sharing Ratio that is called NPSR प्लियर चलिए यह वार पोइंट कम्रीट Next हमारा क्या है Sacrificing Ratio Sacrificing Ratio को हम इन सौट में बोलते हैं SR क्या बोलते हैं SR यह है Sacrificing Ratio Sacrificing Ratio का S और रेशो का A SR Sacrificing Ratio Sacrificing Ratio की हम यहां पर कैल्कुरेट करना सीखेंगे कि जब कोई partner firm में admit होता है तो वो तो के नहीं partner कहलाएगा क्योंकि उसको क्या होगा पहले कोई दो हिस्से एक हिस्सा मिलता था a को और दूसरा हिस्सा मिलता था b को क्यों पर में तो partner थे a और b रोटी के यह आदा-ादा करते थे इकोल इक पर बोलो खाथे लीर अब आप A और B दो पार्टनर थे, नया पार्टनर आया फॉर्म है कौन? C, कौन आया? C, तो अब कितने पार्टनर होगा है? 1, 2, 3, कितने पार्टनर होगा है? 1, 2, 3, जब 3 पार्टनर होगा है फॉर्म है, तो पहले जब 2 पार्टनर थे, तो एक रोटी के दो हिस्से हुआ करते थे अब एक रोटी के कितने हिस्से होंगे तीन हिस्से होंगे यह हमारी एक रोटी है इस रोटी के हमको तीन हिस्से करने है और वो भी कैसे बराबर बराबर करने है ठीक है? चलिए दिखते हैं कि यह पार्ज़ों थे गिनेगा यह अको मिलेगा कि मतलब ने जो पार्टनर सोते हैं इमिलेर सो चोड़ते हैं वह अपना कुछ हिसा चोड़ते हैं किसके लिए सवन माइब कि लिए नए आप्टनर के लिए। कितना हिस्सा बना हुआ है' इसका यह C का पना हुआरा किसे बना हुआ है यह यह से डिबाइड कर दें अगर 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 ऑन तो यह वाला हिस्सा कौन छोड़ रहा है ए छोड़ रहा है और यहां से अगर आपन डिवाइड कर देते हैं तो यह वाला हिस्सा कौन छोड़ रहा है बी छोड़ रहा है यह सी के लिए सेक्रिपाइस किया गया है एक द्वारा यह किया गया है सी के लिए एक द्वारा और यह वाला हिस्सा बी के द्वारे बन गया है यह यह पूरा हिससा किसके लिए बन गया इसकी लिए अगे नैश्ट सी नहीं में हम देखिने कि एक होती है आपकी एक होती है average profit method, दूसरी होती है super profit method, और तीसरी होती है capitalization method, clear, capitalization method में हम या तो average profit को base लेकी चल सकते हैं, या पर super profit को base लेकी चल सकते हैं, clear, तो वो चीज़ा मैं कहां दे चुके थे, पहले के topic में cover कर लिया है, कौन सा topic हो वो हमारा, valuation of goodwill, उसकी theory की class दिया है और उसक देख सकते हैं, ठीक, तो अगर यहां पर कोई question ऐसा आता है, तो हम उसकी क्या निकाले है, उसकी value निकाले है और उसके बाद, उस goodwill को हम चाहरे के कुछो, adjust करना सीखेंगे, कि उसकी journal entry क्या होती है, हना, कौन सा partner debit होगा, कौन सा partner credit होगा, वो चीज कहला आता है, adjustments of goodwill, मतल अगर रिवेल्यांकर क्या होता है, जितने भी assets हमारी firm में होती है, उन्हें assets को फिर से क्या किया जाता है, पहले check किया जाएगा, कि भाया हमारी पहले assets थी, उसकी value थी कितनी, 10,000 रोपे, जैसे कि एक partner firm में आया, उस assets की value कितनी हो गई, 12,000 रोपे, अगर हमने जब purchase किया इतने की थी, इतने की थी, 10,000 रोपे, लेकिन आज की rate में, market में उसकी value कितनी है, 12,000, अगर हम उस machine को बेचने के लिए लेके जाएंगे, उस assets को बेचने के लिए लेके जाएंगे, तो आज market में कितने की बिचेगी, 12,000 रोपे की बिचेगी, clear, मतलब, यहाँ value क्या होगी जब value change होती है, तो उसी चीज को बोले जाता है, आपकर पुनर मुल्यांकन, clear है, और पता कैसे चलता value change का, पुनर मुल्यांकन करते हैं ताज, अब यहाँ देखो, 2000 से हमारी assets क्या होगी, बच्छो, increase होगी, क्या होगी हमारी assets, increase होगी, जब increment हुआ है, increase हुई है, तो उसक पहीले नहीं को record करना कड़ेगा, तो जिस account में हम उस increase या decrease को record करते हैं, वो account हमारा कहलाता बच्छो, revaluation account, कौनसा account कहलाएगा, revaluation account, वही पे assets को भी revalue किया जाएगा, और liabilities को भी reassessment किया जाएगा, liability का क्या होता बच्छो, re assessment, कोई liability increase होगी, कोई liability का होगी, decrease होगी, तो वही चीद हमारी का बचाती है, revaluation of assets and re-assessment of liability, clear है, चाहे liability हो, चाहे assets हो, अगर increase और decrease होगी, तो उसका जो valuation होगा, जो recording होगी, वो कहा होगी, जो revaluation account होगी, कहा होगी, revaluation account होगी, clear होग, चलने, आकर रहते हैं, next topic किसी में आएगा, distribution of accumulated profits and reserves, थाना, accumulated profits and reserves, यह बुल रहा है, accumulated profit मतलब की, ऐसा को profit होगा है, अगर firm को पहले को सालम है, तो उस profit को हम क्या करेंगे, बच्चों, distribute करेंगे, किसको distribute करेंगे, जो existing partner firm में होते हैं, like A और B, A और B पहले से firm में काम कर रहे थे, C नया partner आया, जब यह partner आएगा, तो पुरानी जितनी भी ची पहले ही सारी चीज़ों को रिवेल्यो कर लिया जाता है, जब कोई partner firm में admit होता है, तो उसके admission के पहले ही सारी चीज़ों को रिवेल्यो कर लिया जाता है, वेल्यो करने के बाद, find out भी कर लिया जाता है, कोई पुराना profit तो नहीं पड़ा, जिसको हमने अविकर बाटा नहीं है, या पर कोई reserve तो नहीं पड़ा है, हमारी firm में, जिस जिसको हमने अविकर distribute नहीं किया है, तो वो सारी चीज़ों को हम क्या करेंगे, बच्चों यहां पर बहरे distribute कर लेंगे, फिर हम सीखा क्या करेंगे, admission करेंगे, clear, and last, यहीं पर आएगा adjustments of partners capital, partners capital account अपन ने बनाना कहां सीख लिया था, first chapter में, fundamental में, है ना, अब वहां के जाता है, clear, तो गो topic इलाता है हमारा adjustments of partners capital, clear वो मचो, चलिए, आज हम दो topic कबर करेंगे, इसी chapter के important points में से पहला है हमारा new profit sharing ratio, कि नया profit sharing ratio होता क्या है, और दूसरी ची, sacrificing ratio, और sacrificing ratio होता क्या है, theory class में में यह दोनों चीजिए होते लिए था, कि new profit sharing ratio क्या होता है, जब कोई partner firm में आता है, या firm से जाता है, या firm का क्या होता है, reconstitution, पुनर कठन होता है, तो agreement क्या बनाता है, change, और जब agreement change होता है, तो वहां पे नया ratio जरूर आएगा, clear, नया ratio मतलब कि future में, जो भी profit होग अब उस नए ratio में बढ़ेगा, तो वह कहता है, new profits sharing ratio, और sacrifice ratio में आपको बता दिया, कि incoming partner के लिए, जो existing partner होते हैं, अपना हिस्सा थोड़ा थोड़ा क्या करते हैं, छोड़ देते हैं, हना sacrifice कर देते हैं, तो उसी त्याग को अपन क्या बोलते है, sacrificing ratio बोलते हैं, clear, देखते है हैं, दौनों को कैसे हम calculate करते हैं, आज हम यह दौनों topic की नवर करेंगे, next class हम यह आगे की topic देखेंगे, clear बचो, चलिए, start करते हैं, एक example लेते हैं, example में लेते हैं, क्या लेते हैं, कि there are two partners, कितने partner बचो, दो partner है, कौन-कौन है, A और B है, profit share करते हैं, यह लोग क्या, one is to one के ratio में, मतलब equal, one is to one के ratio में, they admitted C, किसको admit किया, पच्छों इन्होंने, C को admit किया, कितने share के लिए admit किया, one fourth share के लिए, कितने share के लिए किया, one fourth, four बच्छों बना देते हैं, one fourth share के लिए, कितने share के लिए, one fourth, अब इस case में, हमें पता ही नहीं चल रहा है, कि new profit sharing ratio क्या होगा, यह sacrifice ratio क्या होगा, तो हम क्या करेंगे, यहां पर calculate करेंगे, calculate करेंगे, calculate करने का तरीका देखो, कैसे calculate होता है, solution, ठीक, A और B, दो पार्टर है, profit ratio, old ratio क्या है, इक्वाला, one is to one है, C admit हुआ है, कितने share के लिए, one fourth share के लिए, कितने share के लिए, one fourth, तो total हिस्से का one fourth हम किसको देदेंगे, C को देदेंगे, कैसे, यहां पर assume करते हैं, let total share of profit be one, कितना हम बच्चों, एक है, total क्या है, एक, एक मेंसे हम C को कितना देंगे, one fourth, clear है, चलिए, देख रहे है, C will get, C will get, one fourth share from total, clear है, total मेंसे के लिए, one fourth, के से लिए, से लिए, so, remaining share is equal, total share one, minus one fourth, C को दे दिया, remaining कितना बच्चे का, बच्चों, इनका LCM नहीं दे, clear है, one की नीचे कुछ नहीं है, तो, divided by one, बच्चों, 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 ए और बी को मिलेगा, ए और नुदी का ओल्डर रेसो क्या था वन इस्तू वन में मतलब क्या बता है आधा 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 मतलब एक रोटी का अधर सब तो बत पाए टू एक अब सी को तो अलग से मिल रहा है देखते हैं नाओ नियूँ प्रॉपिट्स यह इन रेसो क्या से एक रिमेंग कितना बचा हुआ है थ्री वाई फॉर ठीक यहीं थ्री वाई पॉर किसकी लिए बचा हुआ बचा हुआ है और चीना है वन वाई फॉर ए अब देखते हैं इस थ्री वाई फॉर का आधा हिस्सा मिलेगा ए को और आधा हिस्सा मिलेगा बी को आधा का मतलब क्या होता है वन वाई टू वन वाई टू क्लियर तो इस आधी रोटीन का वन वाई टू इसको मिलेगा और वन वाई टू इसको मिलेगा चलिए देखने 4 टूज़ा 8 और 3 बन्ज़ा 3 3 बन्ज़ा 3 4 टूज़ा 8 अब चेक्टर बचो इसके denominator में 4 है और इनके denominator में 8 है तो 4 को 8 में convert करने के लिए into क्या करेंगे हम 12 तो denominator और numerator दोनों में हम किते का multiply करेंगे 2 का multiply करेंगे clear है तो यह हो जाएगा आपकर 2 बाए 8 2 बन्ज़ा 2 और 4 बन्ज़ा 8 here new profit sharing ratio will be 3 is to 3 is to 2 निकल के आ लिए new profit sharing ratio is equal 3 is to 3 is to 2 यह हो गया बच्चो आंसर clear है कैसे निकादा हमने total share हमने माल लिया कितना है हमारा one total share कितना बच्चो वन एक रोटी है उस रोटी मेंसे c will get one fourth share from total total मेंसे direct कितना लेगा c one fourth क्योंकि यह कितने share के लिए आया आपकर हमें one fourth share के लिए so remaining share remaining share कैसे निकालेंगे total share हमेंसे one fourth किसको दे दिया हमने c को दे दिया तो c के लिए हमने one minus one by four किया तो answer कितना आया three by four three by four अब three by four में किसका किसका हिस्सा होगा a और b दोनों का होगा a का भी हिस्सा है इसमें और b का भी हिस्सा है a का भी हिस्सा है और b का भी हिस्सा है लेकिन कितना है one is to one मतलब बरावर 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 मतलब एक हिस्से के दो मतलब एक जो टोटन होगा उसके दो हिस्से जब दो हिस्से होते तो एक और एक दो हो गया मतलब आधा इसको मिलेगा और आधा इसको मिलेगा अब आधा किसका मिलेगा तो 3 by 4 का 3 by 4 का अब 3 by 4 का तो का मतलब क्या होता ह इंटू का मतर्प्या होता है इंटू मत्दब 3 by 4 of 1 by 2 of 3 by 4 1 by 2 of 3 by 4 3 by 4 का कितना 1 by 2 इसी लिए एक न्यू प्रोफिट से रिके सुझाए 3 by 4 का मैंसे कितना मिलना इसको 1 by 2 मिल रहा है तो 3 बन जा 3 और 4 तू जा 8 क्लियर तो यह ओड़े 3 by 8 बी का भी से वही है जितना रिमेनिंग से रचा है उसका आधा दे दो आधा मतला बन भाए 2 तो 3 बन जा 3 और 4 दू जा करते हैं को आधा करने हमारा होता है यह यह ओक्ति हैं को इसको है तो ऐस स्थ्री स्थी 2 इसटो 2 क्लियर बजो चलिए आगे दिक Chemistry अब new profit sharing ratio तो यहाँ पर निकल गया हम बात कर रहे हैं दूसरी क्या sacrificing ratio का sacrificing ratio का formula क्या होता बच्चो हमने थे होगी क्लास पर बढ़ा था old ratio minus new ratio old ratio minus new ratio देखते हैं old ratio minus new ratio क्या होता है sacrificing ratio कैसा old ratio minus new ratio old ratio minus new ratio अब देखो old ratio क्या था 1 is to 1 मतलब 1 by 2 और 1 by 2 ये था old ratio हमको निकालना है क्या sacrificing ratio तो निकालते हैं हमने देखते हैं कि sacrificing ratio क्या निकलेगा तो A का sacrifice निकलेगा और B का sacrifice निकलेगा clear रच्चो क्योंकि यही दोनों पार्टनर अपने share का थोड़ा हिस्सा किसको दे रहे हैं C को दे रहे हैं C तो gaining part करने जाएं उसको तो gain हो रहा है क्योंकि पहले कुछ में देखा था लेकिना उसको profit का हिस्सा मिलेगा तो बोतों के नहीं sacrifice कौन करेंगे जेगर A और B इसी दे sacrifice किसका निकलेगा A और B का हमने बढ़ा old ratio minus new ratio old ratio है 1 by 2 1 by 2 इसका old ratio 1 by 2 और इसका भी old ratio क्या है 1 by 2 minus minus क्योंकि minus करना है कौन से ratio को minus करना है new ratio को minus करना है हमने देखा new ratio क्या निकलाता है यह गा 3 by 8 और इसका 3 by 8 3 by 8 और इसको भी minus करना है 3 by 8 चलिए देखते है LCL 2 और 8 का LCL ज्या होगा बच्चो 8 कैसे होगा 8 की table में भी 8 आता है 8 आता है इसी लिए 8 is the NCM clear है चलिए रिखते है 2 के table में 8 कितने टाइमस में आएगा 2 4 जा 8 4 ताइमस में तो 4 बन्जा 4 minus 8 के table में 8 कितने टाइमस में आएगा 8 बन्जा 8 8 बन्जा 8 मतलब एक बारो में 3 बन्जा 3 answer is 1 by 8 answer क्या आएगा 1 by 8 next इसका भी same आजाएगा क्योंकि same values दी नहीं है same values दी नहीं है तो same चीज जाएगी 4 minus 3 that is 1 by 8 अब 1 by 8 1 by 8 आ रहा है clear है यहाँ पर हम sacrifice के case में denominator को consider नहीं करते हैं अगर दोनों के denominator में value same है तो हम sacrifice इंगे तो क्या दिखिंगे बच्चो वन इस्टू वन यह निकलके आगे आगे हमारा sacrificing ratio 1 by 8 1 by 8 8 क्या कर दो अलग कर दो बचा क्या 1 is to 1 तो sacrificing ratio का formula क्या हो गया old minus new तो answer आगे 1 by 1 मतलब 1 is to 1 clear बच्चों यहाँ पर आपका topic complete है जाता है new profit sharing ratio का और sacrificing ratio का clear है new profit sharing ratio आपका देख लिए कैसे calculate होता है पहरी condition complete दूसरी condition sacrificing ratio की old ratio minus new ratio old ratio question में given होता है new ratio हमने यहाँ calculate कर दिया था old ratio में से new ratio जो हमने minus किया तो answer आए 1 by 8 1 by 8 denominator को यहाँ consider नहीं किया जाता है sacrificing ratio की case में तो ratio क्या बच्चों हमारा 1 is to 1 बसकते आपके denominator में same value होनी चाहिए clear है अगर same value नहीं है तो पहले हम उसको same value में convert करेंगे और convert करने के बाद denominator को हम हटा देगे और जो answer आएगा उसी को continue लितेंगे तो यहाँ पे यह answer क्या आ रहा है 1 by 8 और 1 by 8 8 by 1 minute किया तो 1 is to 1 सेक्रिपाइजी रेसों हमारा आगे 1 is to 1 clear बचो next class में हम आगे डिटाविक्स से complete करेंगे तब तक लिए thank you करेंगे